आदाब अज़ीज़ नाज़रीन, Ahmad Garden and Creations में आपका इस्तकबाल है। दोस्तों, पिछले दिनों हमने बहुत से प्लांट्स की कटिंग लगाई अलग अलग तरह की बहुत सी कटिंग लगाई हैं और उन सब की वीडियो आपके साथ शेयर की थी। तो उनमें से कुछ के रिज़ल्ट मैं दिखा चुका हूँ, लेकिन ज़्यादातर कटिंग्स के रिज़ल्ट अभी मैंने नहीं दिखाए हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि जो हमने जेड की कटिंग लगाई थी, उनकी क्या कंडीशन है, कितनी कटिंग्स हमारी ग्रो हुई हैं और कितनी कटिंग्स हमारी फेल हुई हैं, और अगर फेल हुई हैं तो उसकी फेल होने की क्या क्या वजह हो सकती हैं, उन पर भी हम बात करेंगे। तो चलिए चलकर देखते हैं कि हमारी कटिंग्स की कंडीशन क्या है। तो दोस्तों, ये रही वो हांडी जिसमें हमने जेड प्लांट की कटिंग लगाई थी और यहाँ पर आप देखेंगे कि ज़्यादातर कटिंग हमारी ग्रो हो गई हैं। मैं ये दावा नहीं कर रहा हूँ कि हमारी 100 परसेंट कटिंग ग्रो हुई है, क्योंकि 100 परसेंट कटिंग ग्रो होने के चांसेस थे भी नहीं। लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं कि जितनी कटिंग्स लगाई थी मोस्ट ऑफ देम उनमें से चल गई हैं। यहाँ पर आप देखें और सभी में नई ग्रोथ शुरू हो गई है। अब चूँकि सर्दियों का सीज़न शुरू होने वाला है तो हमारे जेड के जितने प्लांट्स होते हैं उनके लिए सीज़न ऑफ हो जाता है, बल्कि उनके पत्ते भी गिरने लगते हैं पीले होकर। तो लेकिन अभी इन पर इस तरह का कोई असर नहीं है। और मैं आपको दिखाऊं कि ये कटिंग्स, क्योंकि अब बरसात का सीज़न था तो बरसात में जब हम जेड की कटिंग लगाते हैं तो उनमें गलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, लेकिन ऐसा हमारे साथ हुआ नहीं है, गलने के चांसेस बहुत ही कम है। यहाँ पर ये कटिंग मुझे लग रही है कि इस पर थोड़ा बरसात का जो इफ़ेक्ट है वो ज़्यादा हुआ है, ये थोड़ी इसमें थोड़े जो लक्षण हैं गलने के वो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसके अलावा सारी कटिंग्स हमारी बिल्कुल हेल्दी हैं और बहुत ही अच्छा इसका जो रिज़ल्ट है वो हमको मिला है। लेकिन अब दोस्तों, अगर आप अब कटिंग लगाते हैं तो अब चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि सर्दी का सीज़न स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप कटिंग लगाना चाहते हैं तो आप सर्दी के एंड में लगाएं, या अगर आप अभी लगा देते हैं तो आपको बरसात से थोड़ा बचा कर रखना होगा कटिंग्स को। और कटिंग्स लगाने की पूरी जानकारी मैंने वीडियो में आपको दी हुई है, वो आप वीडियो जाकर देख सकते हैं किस तरह से हमको कटिंग लगानी है, किन किन बातों का ध्यान रखना है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि बरसात में 100 परसेंट जेड की कटिंग ग्रो होने के चांस बहुत कम होते हैं, तो यहाँ पर ये कटिंग मुझे दिखाई दे गई है, ये आप देख सकते हैं कि ये कटिंग हमारी गल गई है, तो ये हमारी कटिंग नाकाम हुई है। तो बरसात में क्योंकि हमें तो जेड प्लांट बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बहुत से प्लांट गल जाते हैं, तो इसके लिए ये चैलेंज का टाइम होता है। लेकिन फिर भी हमारी कटिंग ग्रो हो गई है तो बहुत अच्छा हमको रिजल्ट मिला है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको अच्छी अच्छी वीडियोज़ और नई नई इन्फॉर्मेशन प्लांट्स के बारे में मिलती रहेंगी।